लेकिन मोबलाइजेशन को लेकर एक सबसे बड़ी ख़बर ये है कि उसके तहट पहली खेब मिलिटरी बेस पर पहुची है नय सेनिकों की पहली खेब मिलिटरी बेस पर पहुच चुकी इस वक्की बड़ी ख़बार British Defence Ministry का Intelligence Update नए सेनिकों को ट्रेनिंग देना, रूस के सामने बड़ी चनौती होगा, रूस एड्मिनिस्ट्रेटिव और लॉजिस्टिकल चैलेंज फेस करेगा, ये भी सामने आया रश्या की पाशल मॉबलाइजेशन पर बिडिश विभाग ने और क्या कहा, खुद देखे आप चला, जो फाक्स है वो ये है कि बिडिश इरिफिंस मिनिस्ट्री की इंट्रिजन्स अपडेट जो आ रही है, वो ये कहा रही है दिजेरूसलम पोस्ट के हवाले से खबर है, कि मॉस्को को चुनोथी का सामना करना पड़ा, एक और बड़ी बात, जो हमारे साथ आज अम्बैजर सकंत आयल सर थे, उन्होंने कहा कि रश्या में ड्रिंकिंग एक बहुत बड़ी प्राब्लम है, और उसकी वज़े से डिसिप्लिन नहीं होगा, बैरार, ड्राफ्टेज में को देश चोड़ने की इजयासत नहीं होगी, रूसी सानसत नहीं कहा, इस सब के बीच में क्या मोबलाइजेशन का फैसला पूतिन की एक घलती साबित होगा, क्या मोबलाइजेशन के जरूइए का माइन गेम डेगस्तान जैसे प्रांतों की माइनोरटी को टार्गेट करना ह ये सब हम क्यों कह रहे हैं क्योंकि खेर सौन और जैपुरेजिया में भी उनको भेज दिया गया है ड्राफ्ट की वो आ जाएं फॉज के अंदर रूसी फॉज के अंदर जो रॉशन पास्पोर्ट होल्डर्स हैं इस रिपोर्ट में देखते हैं एक एक खबर का खुलाज़ मॉस्को सेंट पीटर्सबर्ग डेगेस्टन पिछले एक हफ़ते से रूस के शहर शहर कुछ ऐसा ही मनजर है पार्शल मोबिलाईजेशन के विरोत में जनताने पुदिम के खलाब वित्रोह का बिगुल फूंक रखा है इस पीच सवाल उठ रहे हैं क्या पार्शल मोबिलाईजेशन का दाम पुदिन के लिए सही साबित होगा क्या पुदिन की स्टेटजी से युक्रेन के खलाब युद्व में पढ़त मिलेगी हम आपको बताने जा रहे हैं कि पुदिन के इस दाओं का परणाम क्या होने वाला है पार्शल मोबिलाईजेशन पर दक कन्वर्जेशन की रिपोर्ट के मुदाबे वार्फरंट पर अंट्रेंड बुदुर्ग और कमजोर लोग पढ़ जाएंगे पैटल फिल्ड में अराजकता होगी और संभावित नरसंगार होगा इस फैसले का नतीजा ये होगा कि पुदिन के घमंट के चक्कर में कितने ही रूसी और युक्रेनी बेवक्त मौद के मुँमें चले जाएंगे हाला कि मुबला येशन के फैसले का एक दूसरा पहलू भी है रिपोर्ट के मुदाबिक मुदिन सरकार रूसी माइनॉर्टीज को टार्गेट कर रही है प्यूरेट्स और डेगस्टीनियन्स को टार्गेट किया जा रहा है डेगस्टन रूस का मुस्लिम जनसंग्या वाला शेतर है बाकी देश की दुलना में यहां की लोगों ने युद्ध में ज्यादा जान गवाई है बीवीसी रश्यन सर्विस के मुदाबिक डेगस्टन के 301 सैनिक मारी जा चुके हैं जो मॉस्कों के मुकाबले दस गुना ज्यादा है पुदिन ने जान बूच कर एलीट क्लास को मुबिलाईजेशन से छूट दी है क्योंकि अगर उन्होंने युद्ध का विरोध किया तो रूस मुश्किल में पड़ जाएगा क्योंकि एलीट क्लास में ज्यादतर ऐसे परिवार हैं जिनके बच्चे आगे चलकर नेक्स्ट जेनरेशन के ब्यूरोक्रेट्स होंगे साथ महीने बाद पुदिन ने युकरेन युद्ध में मुबिलाईजेशन की टेक्टिस क्यों अपनाई उसकी दो बड़ी वजा है पहली ये कि रूसी कट्टर पंथी ज्यादा से ज्यादा सबोर्ट की मांग कर रहे हैं ताकि जल्द युद्ध को किसी अंजाम तक पहुँचाया जा सके दूसरी ये कि रूस के सैनिक साथ महीनों से जंग के मैदान में हैं ठक शुके हैं अगर नए सैनिक मोर्चा समालते हैं तो उन्हें कुछ रहा दी जा सकती है सवाल यही है क्या पुतिन से बहुत बड़ी गलिती हो गई है